हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना होस्ट भीमा चित्रा। तो आज की इस वीडियो में आपको जो इम्पोर्टेंट नोटिस मिलने वाले है, रोजगार संबंधित है, रोजगार को लेकर है। जैसा कि आपको थंबनेल पर दिख रहा है कि ग्राम पंचायत यानी कि ग्राम सचिव भर्ती 2021। तो 2021 में बहुत ही बढ़िया पोस्ट है आप लोगों के लिए है। और ये ग्राम सचिव भर्ती आप लोग कितने डेट हैं यहाँ पर आपको दिख रहे हैं कि लास्ट डेट 22 मार्च है। थोड़ी सी हमें इन्फॉर्मेशन लेट मिली, बट अभी आपके पास पूरा टाइम है। आज अभी संभवतः 15 से 16 तारीख हैं और ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि वीडियो एक दिन पहले बनती है और एक दिन बाद लोड होती है। तो 15 को बन रही है, 16 को अपलोड होगी, लेकिन सब ऑनलाइन प्रक्रिया है, एक दिन में फॉर्म आपका ऑनलाइन हो जाएगा। तो कहने का मतलब अभी आपके पास टाइम है, लेकिन हमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेट मिली। ये फॉर्म 8 तारीख से यानी कि 8 मार्च से आवेदन हो रहा है। तो चलिए पूरी जो प्रोसेस है ग्राम सचिव को लेकर, ग्राम सचिव भर्ती 2021 में क्या योग्यता है, क्या आपके फीस लगेंगे, कितना आपका पोस्ट है, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में मिलने वाली है। तो आपको ले चलते हैं जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसकी तरफ, जहां पर आपको पूरी फुल डिटेल्स मिल जाएगी। सो कहने का मतलब अगर आप ऐसी नौकरियों के लिए इंटरेस्टेड हैं तो भाई वीडियो को पूरा देखें और उसके बाद आवेदन करें। बहुत अच्छी नौकरी है और आपकी जो वेतन है वो संभवतः पच्चीस से तीस हज़ार इसमें पेमेंट्स हैं। तो कहने का मतलब आपको बता दें भैया, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो tricky number one चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि जो भी इन्फॉर्मेशन हो आपको सबसे पहले सबसे तेज़ मिलती रहे। तो tricky number one की पहचान सही और सॉलिड ज्ञान, यहाँ पर आपको वही इन्फॉर्मेशन मिलती हैं जो आपके लिए होती हैं, जो समाज के लिए होती हैं। सरकारी योजनाएं, सरकारी स्कीम संबंधी पल पल की अपडेट आपको सबसे पहले मिलेंगी tricky number one पर। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधे सीधे आते हैं पॉइंट्स पर और आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए इस नौकरी के बारे में, इस विज्ञप्ति के बारे में आपको बता देते हैं। तो चलिए, स्वागत है सभी का।
Flixpress.com, create video online.
हाय गाइस, तो वेलकम बैक दोस्तों, पुनः एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल tricky number one पर। तो हम आ चुके हैं महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन की तरफ, जहां पर आपको सारे अपडेट मिल जाएंगी ग्राम सचिव पोस्ट को लेकर। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पद का नाम क्या है, इसके बाद आगे की जो प्रोसेस है आपको पूरी प्रोसेस बताते हैं। तो जो पद का नाम है, आपके पद का नाम है ग्राम सचिव और रिक्तियों की संख्या कितनी है, छः सौ सत्तानवे यानी कि सिक्स हंड्रेड नाइन्टी सेवन पोस्ट। अब बात है यहाँ पर देख सकते हैं आरंभ तिथि और यहाँ पर अंतिम तिथि। तो आरंभ आपका आठ तीन दो हज़ार इक्कीस को हो गया था। थोड़ी सी हम अपडेट आपको लेट दे रहे हैं, हमें चार पाँच दिन पहले अपडेट देना चाहिए था। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं है, जब जागो तभी सवेरा है। फिलहाल अभी आपके पास पूरा टाइम है, आज आपका पंद्रह तारीख है और आपके पास अभी संभवतः सात दिन है और आपका फॉर्म एक दिन में फिल हो जाएगा। तो इसकी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं आपको। और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जो आवेदन का मोड है, ऑनलाइन मोड है, तो ऑनलाइन करने में आपके एक दिन क्या एक घंटे में हो जाएंगे अगर आप चाहेंगे तो। क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या एलिजिबिलिटी है, किस तरह आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, सभी कुछ प्रोसेस आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप एंड तक देखेंगे और पूरी इन्फॉर्मेशन लेंगे। और रही बात नौकरी के स्थान कहाँ पर है, तो नौकरी का स्थान आप देख सकते हैं आपका भारत के पार, यानी कि भारत में ही आपको नौकरी मिलेंगी। अब चलिए यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि ग्राम सचिव अधिसूचना जो पात्रता मानदंड है 2021 की कैसे है, क्या है, पूरी एलिजिबिलिटी देखते हैं। यहाँ पर लिखा है कि ग्राम सचिव भर्ती शिक्षा योग्यता 2021, तो उम्मीदवार जो इस फॉर्म को भरना चाहते हैं तो ग्राम सचिव रिक्त 2021 के लिए आवेदन करने जा रहे हैं, तो उन्हें एक बार भारत में किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से दसवीं बारहवीं की पूरी परीक्षा मतलब पास करनी होगी। कहने का मतलब आप बारहवीं की योग्यता होनी चाहिए, दसवीं बारहवीं तक आप पढ़े होने चाहिए। सीधे सीधे बातों में समझें, ज़्यादा घुमा फिरा कर इसमें लिख देता है तो कोई दिक्कत नहीं, हम हैं तो क्या गम है, हम उसको क्लियर कर देंगे, आप टेंशन बिल्कुल ना लें। तो ये हो गई योग्यता, मतलब आपको 10 से 12 तक पढ़ा होना अनिवार्य है अगर आप ग्राम सचिव बनना चाहते हैं। अब यहाँ पर पॉइंट्स की बात यह आती है कि ग्राम सचिव भर्ती की एज क्या है, क्या आपकी आयु होगी तभी आप फॉर्म भर पाएंगे। जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है 2019 3/7 में, मतलब आपको 2019 में एक चीज़ और आपको अपडेट बता दें, ये वैकेंसी 2019 की है और किसी भी प्रकार से ये पेंडिंग हो गई थी, जिसे पुनः रीओपन किया गया है और जो 8 मार्च से अप्लाई हो रही है। तो कहने का मतलब जो पहले फॉर्म फिल किए थे उसके अलावा भी जो अब आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पोस्ट थोड़ा सा कम है लेकिन बहुत ही अच्छी नौकरी है और ये नौकरी में आपकी अच्छी खासी सैलरी होती है, अच्छी खासी कमाई होती है, तो इसलिए पोस्ट थोड़ा सा कम है, छः सौ सत्तानवे ही पोस्ट हैं, लेकिन आपको तो एक ही पोस्ट से मतलब है। अगर आपका चयन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं आयु जो आपकी हो गई, यहाँ पर आयु बहुत ही अच्छी आयु दी गई है, सत्रह से बयालीस साल, यानी कि आप सबसे कम उम्र के हैं तब भी बन सकते हैं और ज़्यादा उम्र के हैं तब भी बन सकते हैं। वैसे हमने अब तक जितनी भी वैकेंसियाँ देखी हैं अट्ठारह से कम नहीं देखी, ये पहली वैकेंसी हमने देख रहा है कि देख रहे हैं कि सत्रह से बयालीस साल भी इसमें मांग लिया है। चलिए कोई दिक्कत नहीं। साथ में आपको एक चीज़ आरक्षण की बात भी कर रहा है, आयु में छूट और अन्य अधिक विवरण आधिकारिक ग्राम सचिव भर्ती 2021 के संदर्भ में ऑनलाइन फॉर्म 2020 पर लागू होगा। ठीक है, तो ये भर्ती प्रक्रिया 2019 की है, लेकिन आपको 2021 में रीओपन करके पुनः चांस मिल रहा है। तो आगे प्रोसेस देखते हैं ग्राम सचिव रिक्ति प्रक्रिया कैसे क्या होगी। तो यहाँ पर कैसे प्रक्रिया होगी, कैसे चयन होगा, इस चीज़ के लिए भी यहाँ पर आपको मिल रहा अपडेट। तो उच्च अधिकारी जो ग्राम सचिव के हैं उन्हीं के आधार पर उम्मीदवारों को नियुक्त किया जाएगा। मतलब जो इसमें उच्च अधिकारी हैं, जो बड़े अधिकारी हैं ग्राम सचिव विभाग में, तो वो जैसे चाहेंगे, जिस प्रकार से चाहेंगे एग्ज़ाम लेंगे, चाहेंगे आपका मेरिट्स पे करेंगे, चाहेंगे आपका इंटरव्यू पे करेंगे, वो उनके ऊपर डिपेंड करेगा और आगे की जो प्रक्रिया होगी उसको वो अपडेट कराएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्राम सचिव वेतन को लेकर तो आपको भुगतान नियमानुसार जो भी होगा वो मिलेगा और उसकी अपडेट मैं दूसरे वीडियो में दे दूंगा कि आपकी पेमेंट्स कितनी होगी, कितना ग्रेड होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्राम सचिव रिक्त आवेदन शुल्क, तो अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपका शुल्क कितना लगेगा, इस चीज़ के लिए भी अपडेट है। तो अगर आप जनरल और ओबीसी हैं तो आपका जो है सौ रुपये लगेगा और महिला वर्ग का देखिए कितना कम लग रहा है, यानी कि छूट हुआ है। तो महिलाओं महिलाओं के लिए बहुत अच्छी स्पेशल बात है, हर जगह छूट रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भुगतान नेट क्रेडिट डेबिट, मतलब किसी भी माध्यम से आप नेट बैंकिंग माध्यम से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्राम सचिवालय रिक्त ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, इस चीज़ की भी अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके लिए बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एक बार आपको आधिकारिक वेबसाइट पर जाना है ग्राम सचिव, ठीक है। इसके बाद आपको ग्राम सचिव का आधिकारिक होम पेज पर स्क्रीन दिखाई देगा। फिर आपको भर्ती पर जाना है, फिर वहां पर अब आधिकारिक अधिसूचना डाउनलोड करके पूरी बातें स्पष्ट पढ़ लेना है। फिर आपको ग्राम सचिव आधिकारिक 2021 ऑनलाइन आवेदन पत्र लिंक मिल जाएंगे और वहां पर आप एनईओ आपके आवश्यक विवरणों को भरना शुरू कर देगा। फिर आपको आवश्यक दस्तावेज संलग्न करना होगा और एक बार पुनः जांच कर लीजिएगा। फिर एनओई वेब मोड पर माध्यम के उपकरण से शुल्क भुगतान करिएगा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करिएगा, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। अगर किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, हम आपको पूरी हेल्प करेंगे। तो भाई ये थी अपडेट, आज की अपडेट कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में और भी इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, इसी शुभकामना के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। नमस्कार, जय हिंद।